हेलो दोस्तों हमारा यूट्यूब चानल में आपका सोगत है आज हम देखेंगे एक एलेट्रिक केटिल एक खराब हो गया है हम इसको टी करने के कोशिश करेंगे ठीक है इससे पहले हम इसको चेट कर लेता है फ्यूस चला गया है क्या है सबस्कूमितिफ मुशलय है नहीं चलता है ऐसṣको एर्थ और को चखरता है इसका पीच में जो हॉल है यही है कि इसका का अंदर का यर्थ जो है यही है इस्का अच्वोट्र वलिए फेस इसका अंदर लगा हुआ है आप ऐप को फेस का साथ में लगा देता है हो एक भी ऐस को साथ में दिनिदी है उसरा सब का साथ में च्निनिटी-ब्ले-ठीक है ये टो यह बैस जो है ये ठीक है अब इसको भी निकाल के चेक करेंगे अब यह सुच चालो कर दिया है अब यह फेस और लूटरिकल के साथ में मिलना चाहिए कंडिनेटी ठीक है अब जाके कोईल ठीक हम बता सकता है वी इदर नहीं मिल रहा है शायद अंदर से वायर कोई मसला हो गया है तो यह कोईल खराब हो गया है हम देखेंगे अब इसको भी ओपन करेंगे अब दोस्तों तो दोस्तों हम से इदर से दिखाई दे रहा है यह जो तिम्बल है इदर से जल गया है ठीक है हम इसका कांडिनिटी अभी चेक करेंगे एक कोईल ठीक है कि नहीं कि यह कोईल जो है ठीक है कोईल में कोई मसला नहीं है हम इसको इदर से भी ओपन कर लेता है हम इसको भी निकाल दिया है अभी हम इसको सुच चेक करेंगे कि सुच में कि यह ऐसा ओवर हीट हो गया यह देखो जी ओवर होट हीट होके यह बेंड हो गया तो इसका जो बीच में जो कॉंडाक्ट है वो कट हो गये वह कि सुच से भी तोड़ा सफाही कर देंगे थी कि सुच से भी तोड़ा करा भी है कि सुचआप ना इनकार रहा था यह इसका सवंडाक्ट है थीक है यह इसका अंदर इसका अंदर अभी कॉंडक्ट पक्ड़ा हुआ है ज़िसका शलिजब में नहीं है के लिडिया इसको रह immensely तो यह फूह solar का उन सी सब्सक्राल अदे इसको reset कर देता है, switch को, ठीक है जी, ऐसा reset हो गया, यह जाके इधर से जो गेरम होगा, तो यह जो है, ऐसा दबेगा, ठीक है, इसा दबने को time जो switch है, अभी on में है, on position में है, जब जाएगा, यह return आ जाएगा, जब यह दर return आ जाएगा, इधर जो है, आपको दिखाया था, वो conductor छोड़ जाएगा, ठीक है जी, हम आपको अभी दिखाता है, हम अभी continuity में डाल रहा है, अभी switch चलता है, इतर से जब press होएगा, बंद होगा, ठीक है, ठीक है, अभी हम switch को T कर दिया, अभी switch को हम वापस डाल देता है, अभी इसको डाल दिया, इसको डाल दिया, यह मतलब यह ज्यादा overheat हो गया, ठीक है, यह overheat होने का वज़े से यह खराब हो गया, अभी यह जो वायर है, यह भी हम इसको, मतलब हम शोल्डरिंग नहीं कर सकता है, ठीक है, इधर जो तिम्बल लगने वाला जो जगा है, वो जल गया है, पूरा, ठीक है, इधर से भी तोड़ा, इसका इंसलेशन जो है, खराब हो गया, इंसलेशन खराब हो गया, इसलेशन है, हम कट कर देता है, इसको, कट कर के निकल देता है, इसका जो वायर है, जया हम इसको साथ में अभी इसको लग्या इसको साथ में रखे, टाइट कर देंगी, इसका तोड़ा इंसलेशन निकल देता है, इसको इसको साथ में लगा देगा है, तो इसका साव में लगिया है जी इसको अधर से टाइट कर देता है इसको अधर से टाइट कर देता है जी तिम्डवित अम डायरेक्ट कर दिया भी तिम्डव नहीं है कर देता है जी तिम्ड़ कर देता है जी तिम्ड़ को से टाइट कर देता है त्युक्त अधर यह यह जी इसको टाइट नहीं है यह जो है कोईल है जैसे कोई वायर इसमें टाइट नहीं होना चाहिए ठीक है जी अधर गया है अधर गया हुआ है अधर गया हुआ है अधर दशय को चलो जी हम इसको भी चक करता है ऐपने डाल दिया याथ टीक है यह रहा है सका बेस त्यक्यट कर दिया है कि कि इंडिकेर जल गया है कि अभी कोईल गरम होता है देखेगा कि इसको बंद करके देखते हैं ठीक है जी बंद हो गया कि अभी हमारा हेटर चालू हो गया जी ठीक है अभी दूआ भी आप देखता होगा कि यह गरम होगा यह दोर पूरा बंद होना चाहिए तब जाके यह गरम होगा जो सुच सुच गरम होगा तो यह आपस ट्रिप करेंगे और देंगे जी ने रहा इसका सुच अब यह दो देंगे कर दाल दिया जी इंडिकेटर भी लगा दिया बीद विदर से फिट हो गया जी आप यह कि भी हो गया है तो नहीं है तो अचसे देख लेना कि दर से भी टाच नहीं है इसको टेकर लेता है तुह अभी हम इसको पीछे साहे आगा हुआ कि देता है तुह एग लोग सिस्टेंगा जी अगा. क्लिया किया जी हम इसको डाल दे है कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि हम पानी डाल दिया है कि कि अ मैं भी प्लगिन कर देता हूँ इस उची डाल रहें इंडिकेटर चल गया है कि अ प्लिकेटर जी कि अगर इंडिकेटर जल रहे है इटर गराम हो गया जी पानी पाइल हो गया है ठीक है अ गई आपना सुच देखो ट्रिप कर देंगी कि अपना सुच जो है क्लिप कर दिया है ठीक है इंडिकेडर भी बंद हो गया है ठीक है ओके यह रहा आज का हमारा वीडियो वीडियो पसंद आया तो लाइक करना और शेयर करना और सब्सक्राइब करना ठीक है शुक्रिया थैंक यू